पिछले दिनों mk स्टालिन के जो बेटे हैं उदयनिधि स्टालिन, जिनका सनातन धर्म के ऊपर बहुत ही विवादित बयान आया था, उन्होंने उसमें कहा था कि वो एक डेंगू और मलेरिया जैसा है, इवन दो कि उन्होंने कहा था कि कोरोना जैसा है और इसको पूरी तरह से ख़त्म कर देना चाहिए। आप इनके बयान का हिंदी ट्रांसलेशन पढ़ सकते हो यहाँ पे।
சனாதன எதிர்ப்பு மாநாடு என்று போடாமல் சனாதன ஒழிப்பு மாநாடு என்று நீங்கள் அ- இதை போட்டிருக்கிறீர்கள், இதை அழைத்திருக்கிறீர்கள், இந்த நிகழ்ச்சிக்கு பெயரிட்டீர்கள். அதற்கு என்னுடைய வாழ்த்துக்கள். சிலவற்றை வந்து நாம் ஒழிக்கத்தான் வேண்டும், எதிர்க்க முடியாது. கொசு, டெங்கு காய்ச்சல், மலேரியா, கொரோனா இதையெல்லாம் வந்து நம்ம எதிர்க்கக்கூடாது, ஒழித்து கட்ட வேண்டும். அப்படிதான் இந்த சனாதனம். சனாதனம் என்பதை எதிர்ப்பதை விட ஒழிப்பதே நாம் செய்ய வேண்டும்.
अब इसके बाद में बिहार के एक नेता है मनोज झा, उनका डबल स्टैंडर्ड्स देखो।
नुपुर शर्मा ने जो जो देश में आज कई शहरों में, कई राज्यों में प्रदर्शन किए गए, पथराव हुए, कई पुलिसकर्मी घायल हुए नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी को लेकर।
देखिए, मेरा सीधे तौर पे मानना है, हिंसा के लिए कोई जगह नहीं लोकतंत्र में। जो बयान दिया गया वो अशोभनीय, अश्लील मैं कहूंगा, लेकिन वो अशोभनीय अश्लील बयानों के का एक इकोसिस्टम इस देश में विकसित किया गया बीते आठ नौ वर्षों।
आपने सुना होगा डेंगू मलेरिया से कंपेयर।
देखिए, मैं समझता हूं कि कभी-कभी ना हम लोगों को प्रतीक मुहावरों के अंदर जाकर के सोचना होगा। इस देश में कबीर अगर आज पैदा हो जाए और वो वो दोहा पढ़ दें, जो तू बाभन बाभनी जाया अन बाट काहे नहीं आया, जो तू तुरक तुरकनी जाया भीतर ही खतना काहे न कराया, क्या करिएगा कबीर को? फांसी पे लटका दीजिएगा। एक हिंदुस्तान का एक मिजाज रहा है, कई लोगों की सनातन में कई सारी विकृतियां हैं। क्या जाति व्यवस्था अच्छी चीज है? क्यों सीवर में उतरने वाले की जाति नहीं बदलती है? ये सारे सवाल हैं। अगर किसी ने कुछ कह दिया तो लेके उड़ गए। कमाल की बात है भाई।
वो कहते हैं कि देखो किसी भी धर्म का आलोचना करना ये हमारे संस्कृति में रहा है, जैसे कि कबीरदास करते रहे हैं बार बार। कबीरदास की बात तो वो ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि अब पता नहीं कितना पढ़े लिखे हैं या नहीं। मैं जहाँ तक समझता हूँ, क्योंकि मैंने हिंदी साहित्य बहुत अच्छे से पढ़ा है, कबीरदास ने कभी कभी दोहरी बात खुद ही करी। जैसे एक जगह पे उन्होंने कहा है कि मुझको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं न काबे न कैलाश में, ठीक है, उसका मतलब यह है कि मैं वहाँ पे नहीं हूँ जहाँ तुम ढूंढ रहे हो। दूसरी बात वो कह रहे हैं कि लाली मेरे लाल की चित देखो तित लाल, और लाली देखन जो मैं गई मैं भी हो गई लाल। ये दोनों आपस में अंतर्विरोधी दोहे हैं कबीरदास के ही, तो उनकी बात तो ये ना ही करें क्योंकि उनको समझना इनके बस की बात नहीं है। अब इन्होंने डबल स्टैंडर्ड दिखाया वो आप समझ लो। बाकी रही बात mk स्टालिन के जो बेटे हैं उदयनिधि स्टालिन, उनके ऊपर बहुत सारे एफ आई आर हुए हैं और ये भी chief justice of India के सामने ये बयान जा चुका है, तो वहाँ पे फैसला होगा इसका। फिलहाल के लिए दो सौ बासठ लोगों ने चिट्ठी लिखी है, चौदह हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं जिसमें एक सौ तीस पूर्व नौकरशाह हैं और एक सौ अट्ठारह सेना से जुड़े रिटायर्ड अफसर हैं, जिन लोगों ने चिट्ठी लिखी है सी जी आई चंद्रचूड़ को कि आप इस पे एक्शन लीजिए, इस तरह के बयान नहीं दिए जा सकते। और ओबियसली ये पूरी तरह से एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि ये जो भारत के संविधान का फंडामेंटल राइट है उसका उल्लंघन करता है, क्योंकि भारत भी एक धर्मनिरपेक्ष देश है, पथ निरपेक्ष देश नहीं है। तो आप इस बात को समझो, पथ निरपेक्ष वर्ड भारत के संविधान से हटा दिया गया था, धर्मनिरपेक्ष है, इस वजह से आप उसके बारे में बयान नहीं दे सकते हो। कोई किसी भी धर्म के बारे में india में बयान नहीं दे सकता है। बाकी आप लोग बताओ कि आप क्या सोचते हो इस बयान पे क्या होना चाहिए।